तो वेक्टर्स में आज हम आगे देखेंगे addition of vectors, subtraction of vectors and properties of vector addition and so on. ठीक है, तो uh, सबसे पहले हम एडिशन ऑफ वेक्टर्स। अब एडिशन ऑफ वेक्टर्स देखिए एक सिंपल सी बात कहता है। सबसे पहले है ट्रायंगल लॉ। ठीक है, triangle law of vector addition. अब जिन्होंने साइंस लिया है ये, उन्होंने ये बात ऑलरेडी ट्रायंगल लॉ जो है ऑलरेडी पढ़ा होगा फिजिक्स में। सिंपल सा लॉ है, वो कहता है कि मान लीजिए कोई एक ट्रायंगल है एंड उस ट्रायंगल का एक साइड किसी एक वेक्टर को रिप्रेजेंट करता है, है ना, टेकन इन मतलब मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी, और जो दूसरा साइड है वो भी मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में दूसरा वेक्टर रिप्रेजेंट करता है। तो हमने किसी भी ट्रायंगल का एक साइड लिया और फिर दूसरा साइड लिया इन द सेम ऑर्डर। मतलब मैं यहाँ पे देखिए ये वेक्टर यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ पे खत्म हो रहा है और जहाँ पे ये खत्म हो रहा है वहीं से ये दूसरा वेक्टर स्टार्ट हो गया। ठीक है, when two vectors are taken in order, ठीक है, जब हम किसी भी दो वेक्टर को एक ही ऑर्डर में लेते हैं और उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं by the sides of a triangle, in that case जो थर्ड साइड होता है ट्रायंगल का टेकन इन रिवर्स ऑर्डर। देखिए मैंने यहाँ से शुरू किया, अब इसको कंटिन्यू करते हुए यहाँ जा रहा हूँ, तो कंटिन्यूएशन अगर करूँ तो इसमें मुझे जाना चाहिए ऐसे, है ना, ऐसे जाना चाहिए, लेकिन लेकिन मैं कैसे जा रहा हूँ, ऑपोजिट। ठीक है, टेकन इन रिवर्स ऑर्डर। तो कंटिन्यू अगर करूं तो मुझे जाना चाहिए नीचे की तरफ, यहाँ ऐसे गया, फिर यहाँ पे टर्न करके ऊपर गया, तो यहाँ से मुझे टर्न करके नीचे आना चाहिए, लेकिन मैंने थर्ड साइड को क्या किया, रिवर्स ऑर्डर में लिया, तो ये जो थर्ड साइड है वो इन दोनों वेक्टर्स का sum in magnitude and direction represent करेगा। मतलब ये जो थर्ड थर्ड साइड है, मान लीजिए ये सी है, तो फिर हम बोलेंगे vector C is nothing but vector A plus vector B। ठीक है, vector C is nothing but vector A plus vector B। अब देखिए ये ट्रायंगल लॉ है और इस लॉ में लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। लाइक like, uh, हम जैसे एक ट्रायंगल ले लेते हैं मान लीजिए, ठीक है ना, this is three, this is four and this is five, है ना, ये ट्रायंगल हम बना सकते हैं थ्री फोर एंड फाइव। तो कंफ्यूजन ये होता है कि भाई सपोज ये थ्री वाला साइड एक वेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा है, फोर वाला साइड एक वेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ट्रायंगल लॉ कहता है कि जो थर्ड साइड है वो इन दोनों का सम रिप्रेजेंट करना चाहिए। अब थ्री प्लस फोर तो फाइव नहीं होता है, ठीक है ना, हाँ थ्री प्लस फोर तो फाइव नहीं होता है, तो फिर ये रूल जो है, मतलब वो कंफ्यूजन रहता है कि भाई कभी भी दो साइड है ना। मोरओवर हमने छोटी क्लास में टेंथ में पढ़ा हुआ है कि कोई भी ट्रायंगल है, लेट्स से ए बी सी, तो हमने ये प्रॉपर्टी भी पढ़ी है कि किसी भी ट्रायंगल में the sum of two side Sum of two sides is always greater than, always always greater than hmm, the third side, ठीक है ना। ट्रायंगल में ये रूल है, ये लॉ है कि कोई भी दो साइड को अगर आप ऐड करते हो it is always greater than the third side. तो ये ट्रायंगल लॉ, देखिए कोई भी दो साइड को ऐड कर दिया तो वो तो तीसरे साइड से बड़ा हो जाएगा। यहाँ पे हमने इक्वल कैसे दिखाया, तो देखिए ये जो लॉ है कि sum of two side is greater than third side, यहाँ पे हम सिर्फ साइड की बात कर रहे हैं। Now by side I mean magnitude only, ठीक है। जब sum of two side is greater than third side की हम बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पे सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, मतलब इसकी फिजिकल या फिर इसका लेंथ कितना है, इसका लेंथ कितना है, तो इसकी लेंथ और इसकी length will always be greater than तीसरे साइड का लेंथ, ठीक है। अब वेक्टर में क्या हो रहा है कि हम सिर्फ इसके मैग्नीट्यूड को ऐड नहीं कर रहे हैं, लेकिन मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन को भी ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो we are adding vectors and not scalar. Scalar के लिए कभी भी ट्रायंगल लॉ नहीं होता, स्केलर एडिशन तो जो है सिंपल अरिथमेटिक के रूल से ऐड हो जाता है, हाँ टू प्लस थ्री फाइव होता है, ठीक है ना। हम वेक्टर ऐड कर रहे हैं तो वेक्टर के लिए ये रूल है, तो यहाँ पे हम मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों चीजें ऐड कर रहे हैं। तो वहां पे अब देखिए, जैसे कि मान लीजिए ये एक बॉक्स है, हम्म, ये एक बॉक्स है। अब मैं बोलता हूं कि मैंने यहां से फोर्स लगाया ऑफ टेन न्यूटन, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। मैं यहां से धक्का लगा रहा हूं विद टेन न्यूटन। अब कोई मेरा एक फ्रेंड है वो यहां से धक्का लगा रहा है with a force of let's say eight newton, ठीक है। तो इस बॉक्स पे इस डायरेक्शन में कितना फोर्स लग रहा है, अब देखिए अभी देखने में ये लग रहा है कि इस पे टोटल अठारह न्यूटन फोर्स लग रहा है, लेकिन नहीं, अठारह न्यूटन फोर्स इस बॉक्स पे नहीं लग रहा है, ठीक है ना। देखिए क्या हो रहा है, ये दस न्यूटन फोर्स जो है इस डायरेक्शन में लग रहा है, लेकिन आठ न्यूटन फोर्स जो है वो इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो ऑब्वियसली अब इस बॉक्स की मूवमेंट क्या होगी, अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि हाँ ये एक बॉक्स है, इसको जो है मान लीजिए मैं यहाँ से धक्का लगाता हूँ, आप यहाँ से धक्का लगाते हो, तो बॉक्स की मूवमेंट कहाँ होगी, यहाँ पे होगी या यहाँ पे होगी, हाँ, या दोनों में से किसी भी जगह नहीं होगी, हम्म, या दोनों ही जगह होगी, क्या होगा, हाँ। तो ऑब्वियसली हम मतलब विद एक्सपीरियंस कह सकते हैं कि अगर मैं यहाँ से धक्का लगा रहा हूँ, आप यहाँ से धक्का लगा रहे हो, तो फिर ये बॉक्स जो है समवॉट डायगनली ऐसे मूव करना चाहिए, ना इधर ना इधर, ऐसे मूव करना चाहिए, ठीक है ना। तो उसी हिसाब से अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये एक वेक्टर हो गया जो आपने फोर्स लगाया, ये एक वेक्टर हो गया जो मैंने फोर्स लगाया, दोनों को जब सम किया तो वो यहाँ पे मूव किया, तो ये एक वेक्टर है। अब ये नॉर्मल अरिथमेटिक के रूल से ऐड नहीं होगा, लाइक यहाँ पे मैंने दस न्यूटन का फोर्स लगाया और मान लीजिए आप यहाँ से बारह न्यूटन का फोर्स लगाते हैं तो इसमें हाँ ten plus twelve is twenty two, तो बाईस न्यूटन का फोर्स नहीं लग रहा है, है ना, ये इस तरफ मूव कर रहा है। हाँ, अगर मान लीजिए ये ट्वेल्व न्यूटन का फोर्स जो है ऐसे इसके पैरेलल लगता, दस न्यूटन फोर्स मैं लगा रहा हूँ, बारह न्यूटन फोर्स आप लगा रहे हैं, तो इस सिचुएशन में टेन एंड ट्वेल्व ट्वेंटी टू न्यूटन का फोर्स इसी डायरेक्शन में लग रहा है, because both the vectors are in the same line, ठीक है ना, दोनों का सपोर्ट सेम है, दोनों एक ही स्ट्रेट लाइन में है ना, दोनों वेक्टर्स क्या है, पैरेलल है, सेम डायरेक्शन में है। उस सिचुएशन में ये टेन प्लस ट्वेल्व हो जाएगा। लेकिन अगर मैंने किसी एक भी वेक्टर का डायरेक्शन चेंज कर दिया, है ना, in that case the total, माना कोई भी दो वेक्टर, जैसे यहाँ पे हम सिंपल सी चीज समझ, समझ सकते हैं कि यहाँ पे ten newton force and twelve newton force, तो अरिथमेटिक कहता है कि टेन प्लस ट्वेल्व इज ट्वेंटी टू। वेक्टर का रूल कहता है कि अगर मैं एक वेक्टर दस न्यूटन का, है ना, दस न्यूटन का फोर्स, ठीक है, फोर्स जो, जो नॉन साइंस स्टूडेंट है उनके लिए मैं बता दूं, जो फोर्स है उसको हम न्यूटन्स में मेजर करते हैं, जैसे स्पीड को किलोमीटर पर आवर में मेजर करते हैं या फिर वॉल्यूम को लीटर्स में मेजर करते हैं, ठीक है ना, या मास को किलोग्राम्स में मेजर करते हैं, वैसे फोर्स को जो है न्यूटन में मेजर किया जाता है, उसकी ये यूनिट है, ऐसे मान के चलिए। अब अरिथमेटिक हमें कहता है दस में बारह जोड़ो बाईस आता है, सिंपल सी बात, ठीक है। अब वेक्टर्स कहता है कि दो फोर्स दस न्यूटन और बारह न्यूटन। अब हमने ये तो समझ लिया कि भाई दो चीजें होती हैं, scalar quantity and vector quantity. अब दस और बारह जो है स्केलर क्वांटिटी अगर है तो सीधे सीधे बाईस आएगा, लेकिन दस और बारह अगर वेक्टर क्वांटिटी है तो वेक्टर का रूल कहता है कि इनका मैक्सिमम सम, हाँ, बाईस आ सकता है, मैक्सिमम सम बाईस आ सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर बार बाईस ही आएगा। ये टोटली डिपेंड करता है डायरेक्शन पे। अगर दोनों वेक्टर सेम डायरेक्शन में है ना, parallel to each other act कर रहे हैं तो फिर तो इनका सम दस और बारह बाईस हो गया, लेकिन अगर दो में से कोई भी एक वेक्टर अपना डायरेक्शन चेंज करता है तो उसका रिजल्टेंट भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो, अ, ट्रायंगल, तो ये आई होप आपको अब ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि ये ट्रायंगल लॉ ऐसे कैसे, हाँ, तो ऑब्वियसली हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सिर्फ मैग्नीट्यूड ऐड नहीं कर रहे हैं, डायरेक्शन भी ऐड कर रहे हैं, इस वजह से हाँ C is A plus B, ठीक है। So this was the law. Next हम समझते हैं पैरेललोग्राम लॉ, ठीक है, parallelogram law of vector addition. अब देखिए पैरेललोग्राम लॉ क्या कहता है, तो, अ, पैरेललोग्राम आप लोगों को पता है, opposite sides are parallel and equal.
ठीक है, इसी को पैरेललोग्राम लॉ, सॉरी पैरेललोग्राम बोलते हैं कि the opposite sides are parallel as well as equal. इसमें ये साइड इसके इक्वल होगा, ये साइड इसके इक्वल होगा, ये पैरेललोग्राम है। अब पैरेललोग्राम लॉ क्या कहता है वेक्टर्स का, वो ये कहता है कि suppose O is initial point, ठीक है, O is any initial point and O से हमने एक पैरेललोग्राम बनाया एंड O इनिशियल पॉइंट से सपोज, uh, मैंने जो पैरेललोग्राम बनाया इसमें ये जो दो साइड्स निकल रहे हैं, ये दो साइड दो वेक्टर्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं, let's say A and B, ठीक है ना। तो उसी इनिशियल पॉइंट से जो मैं डायगोनल बनाऊंगा वो इन दोनों वेक्टर्स का सम रिप्रेजेंट करेगा या रिजल्टेंट रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है, सम या रिजल्टेंट हम कुछ भी कह सकते हैं। सो बेसिकली ये जो डायगोनल है, suppose this is C, then parallelogram law कहता है कि this C must be equal to vector A plus vector B, ठीक है। अगेन यहाँ पे ध्यान रखना, this side plus this side is not equal to this side, लेकिन this vector plus this vector is equal to this vector. माना वेक्टर अगर मैं बोल रहा हूं मतलब मैं उनके मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन को दोनों को ऐड कर रहा हूं, ठीक है। ये कंफ्यूजन दिमाग में बिल्कुल ना हो कि हम दो साइड्स को ऐड कर रहे हैं, ये बहुत कंफ्यूजन होता है। हाँ, दो साइड को ऐड कर रहे हैं वो तो इक्वल हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता, ठीक है ना, तो वो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। So C is equal to A plus B in terms of vector, है ना, सिर्फ C is equal to A plus B नहीं है, लेकिन vector C is equal to vector A plus vector B है। ओके, ये पैरेललोग्राम लॉ है। अब देखिए ये लॉ कैसे वैलिड है, हमने ट्रायंगल लॉ पढ़ा था, ये वेक्टर बी है तो ये जो साइड है this must be equal to vector B, है ना, क्योंकि ये दोनों मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में सेम है, क्योंकि दोनों के दोनों पैरेलल है। और हमने क्या, जैसे स्टार्टिंग में मैंने बताया था, हम इस वेक्टर टॉपिक में जितने भी वेक्टर्स आगे चल के पढ़ेंगे they are all free vectors until unless otherwise stated कि वो लोकलाइज वेक्टर है। तो देखिए अब ये कोई भी एक वेक्टर है, फ्री वेक्टर का कॉन्सेप्ट ये है कि मान लीजिए इसकी टोटल लेंथ है 5 और इसका डायरेक्शन है नॉर्थ, तो मैं इसी के पैरेलल अगर एक लाइन बनाता हूँ जो कि 5 लेंथ का है और डायरेक्शन नॉर्थ है, तो ये अगर 5 वेक्टर, ये वेक्टर ए अगर रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये भी वेक्टर ए ही रिप्रेजेंट कर रहा है, दे आर बेसिकली इक्वल, ठीक है। तो ये वेक्टर बी है तो ये भी वेक्टर बी होना चाहिए, क्योंकि इन दोनों की मैग्नीट्यूड भी सेम है और डायरेक्शन भी सेम है, दे आर बेसिकली पैरेलल, ठीक है। तो ट्रायंगल लॉ अब हम यहाँ पे लगाएंगे, ये साइड मैंने लिया, इसी ऑर्डर में मैंने ये साइड लिया, तो इस ट्रायंगल का जो तीसरा साइड है, है ना, अगर मैं थोड़ी देर के लिए ऊपर वाला हिस्सा हटा दूं तो this side and this side must be equal to the third side by triangle law. तो ये हो गया parallelogram law of vector addition, ठीक है, कि if two, uh, two adjacent sides of a parallelogram represents two vectors, ठीक है, through the same initial point, then, uh, through, है ना, if two sides of a parallelogram represent two vectors through the same initial point, then from that particular point the diagonal represent their resultant, ठीक है। ये उसका स्टेटमेंट हो गया। स्टेटमेंट आप बुक से प्रॉपर देख सकते हैं।
बाकी स्टेटमेंट, अ, आप याद रखिए, अ, बिकॉज देखिए मैथमेटिक्स में मोस्टली आपको जो है, अ, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन तो मैंने अभी तक देखा नहीं, लेकिन हाँ ये क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, but you never know, MCQ में क्या पता पूछ ले। हम्म? तो अब इसमें देखिए इसी पैरेललोग्राम में अगर ये ए है तो फिर ये जो है ए होना चाहिए। अब यहाँ पे हम पैरेललोग्राम ये वेक्टर एडिशन की कुछ प्रॉपर्टीज भी प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। वेक्टर एडिशन, वेक्टर एडिशन की प्रॉपर्टी, जैसे कि सिंपल अरिथमेटिक एडिशन की प्रॉपर्टी, उसमें एक प्रॉपर्टी होती है कम्यूटेटिव, ठीक है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी एक सिंपल सी बात कहता है, मैं नॉर्मल बता रहा हूँ, उसके बाद वेक्टर्स बताऊंगा। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी कहता है कि अगर a प्लस बी है, now commutative property of addition, ठीक है, अभी हम एडिशन की बात कर रहे हैं तो हम सारी प्रॉपर्टी एडिशन की ही पढ़ेंगे। तो commutative property of addition, simple arithmetic कहता है a plus b is always equal to b plus a, है ना। जैसे कि थ्री प्लस फाइव करो या फाइव प्लस थ्री करो, तीन में पाँच जोड़ो तो भी आठ आना है, पाँच में तीन जोड़ो तो भी आठ ही आना है, ठीक है ना। तो दैट इज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। वेक्टर्स में भी वेक्टर्स का रूल कहता है कि अगर मैं वेक्टर ए में वेक्टर बी को ऐड करूंगा तो वेक्टर और वेक्टर बी में वेक्टर ए को ऐड करूंगा, यहाँ पे मैंने ए में बी को ऐड किया, यहाँ पे मैंने बी में ए को ऐड किया, रिजल्ट सेम आएगा, ठीक है। इसको हम प्रूव कर सकते हैं इस पैरेललोग्राम से। देखिए मैं अगर O and let's say this is A, let's say this is B and let's say this is C, इस ट्राइंगल में देखिए ये नीचे वाला हिस्सा O A plus A B must be equal to O B, है ना। इस ट्राइंगल में ओ ए बी ट्राइंगल में देखिए vector A plus vector B, ठीक है, vector A plus vector B must be equal to vector C होना चाहिए। अब ऊपर वाला ट्राइंगल लेते हैं तो देखिए vector B plus vector A, vector B plus vector A must be equal to vector C, है ना। Vector B plus vector A must be equal to vector C, ठीक है। तो अब ये दोनों वेक्टर सी के इक्वल हैं, that means vector A plus vector B must be equal to vector B plus vector A. So this proves the commutative property, ठीक है ना। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ठीक है, associative property. Now what is associative property? पहले मैं आपको, अ, सिंपल अरिथमेटिक में क्या होता है वो बताता हूं, उसके बाद मैं आपको वेक्टर्स में बताऊंगा। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होता है, मान लीजिए three plus two plus five हमें करना है, ठीक है। मैं पहले थ्री और टू को ऐड करता हूं, फिर फाइव को ऐड करूं, या फिर मैं पहले टू और फाइव को ऐड करता हूँ फिर थ्री को ऐड करूँ, इट रियली डजेंट मैटर, ठीक है। ये कहता है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। देखिए three plus two is five, five plus five is ten और five plus two is seven, seven plus three is again ten. तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी कहता है कि अगर मैं तीन नंबर्स को ऐड कर रहा हूं तो मैं किस ऑर्डर में उनको ऐड कर रहा हूं, इट रियली डजेंट मैटर, ठीक है। आंसर हमेशा हमें सेम मिलना है। तो वेक्टर्स में एसोसिएटिव प्रॉपर्टी कहता है कि वेक्टर ए है उसमें मैं वेक्टर बी ऐड कर रहा हूं और उसमें मैं वेक्टर सी ऐड कर रहा हूं, तो this should be equal to vector A plus vector B plus vector C, है ना। माना मैं ए और बी पहले ऐड करूं फिर उसमें सी को ऐड कर लूं, या फिर, अ, पहले बी और सी को ऐड कर लूं फिर उसमें वेक्टर ए ऐड करूं, इट रियली डजेंट मैटर, आपको आंसर हमेशा सेम मिलेगा, ठीक है। अब देखिए इसको प्रूव करने के लिए या इसके प्रूफ को समझने के लिए हम एक लेट्स से क्वाड्रिलेटरल बना लेते हैं। Let's say this is O, this is let's say A, let's say this is B and let's say this is C. अब O A जो है वो इस डायरेक्शन में let's say vector A represent कर रहा है। अब इसी के एंड से मैंने ये बना दिया वेक्टर B, ठीक है, और यहीं से मैंने कंटिन्यू करके ये बना दिया वेक्टर C, ठीक है। तो ये, ये, ये तीनों एक ही ऑर्डर में है। ओ सी जो है इसको हम रिवर्स ऑर्डर में ले लेते हैं, ठीक है। सपोज दिस इज डी, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए। अब देखिए, अम, मैं यहाँ से O और B को ज्वाइन कर लेता हूँ, ठीक है, या फिर इस D को अभी हम थोड़ी देर के लिए हटा देते हैं। तो अब यहाँ पे देखते हैं this O A plus A B must be equal to O B by triangle law, है ना। हमने ये पूरा हटा दिया, है ना, ऊपर का पूरा छोड़ दीजिए, सिर्फ ये नीचे वाला ट्राइंगल देखिए। देखिए ओ ए बी जो ये ट्राइंगल है, triangle law of vector addition कहता है O A plus A B, है ना। मैंने दो वेक्टर्स को एक ऑर्डर में लिया तो तीसरा साइड रिवर्स ऑर्डर में, माना ये साइकिल कंप्लीट नहीं होना चाहिए, है ना। तो ये ऐसे जा रहे थे तो साइकिल ऐसे जाते तो कंप्लीट होता, मैं उल्टे ऑर्डर में ले गया यानी ओ बी। तो O A plus A B must be equal to O B होना चाहिए, ठीक है। That means O B is what, vector A plus vector B होना चाहिए, क्योंकि ओ ए को हमने ए माना है, ए बी को हमने बी माना है, तो O B must be A plus B, right. इतना हो गया। अब इसके बाद इस ट्रायंगल को देखते हैं ओ बी सी, ठीक है, इन ट्रायंगल ओ बी सी। अब ये नीचे वाले को हम छोड़ देते हैं, ठीक है, नीचे वाला ट्रायंगल आप हटा दीजिए। देखिए ओ बी मैंने एक ऑर्डर में लिया, बी सी एक ऑर्डर में लिया, O B plus B C, O B plus B C must be equal to O C, होना चाहिए by triangle law of addition. आप हमेशा देखिए, आपने अगर करेक्ट किया है तो देखिए ओ बी बी सी, ये बीच वाला, ये दोनों जो है मैच कर रहा है। देखिए ये बी पे खत्म हुआ, ये बी पे शुरू हुआ, ठीक है। और जो रिजल्ट मिलेगा, देखिए ये दोनों कॉमन है ना, इस कॉमन को हटाओ, क्या बचा, इधर से ओ बचा, इधर से सी बचा। आपको ओ सी मिलना चाहिए इसी ऑर्डर में, पहले ओ बचा तो ओ मिलना चाहिए, यहाँ पे सी ओ नहीं हो सकता, ओ सी हो सकता है। कभी भी वेक्टर्स में अगर आप करेंगे आपको देखना इसी ऑर्डर में मिलने वाला है, ठीक है। अच्छा, ओ बी मेरे पास कितना है, vector A plus B, brackets में डाल देते हैं, प्लस बी सी क्या है मेरे पास, vector C, and that is equal to O C, ठीक, ये हो गया। अच्छा, अब इसको मैं let's say expression number one, equation number one ऐसे डाल देता हूं। अब हम ये बीच वाले डंडे को हटा देते हैं। इसी ट्रायंगल में लेट्स से मैं ए और सी को ज्वाइन कर लेता हूं, ठीक है। अब देखिए ये ट्रायंगल ए बी सी, इस ट्रायंगल ए बी सी में देखिए ए बी ये एक वेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा है, वेक्टर बी, ठीक है, इस ऑर्डर में ऊपर की तरफ। बी सी ये एक वेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा है इस ऑर्डर में, है ना, वेक्टर सी। तो A B plus B C must be equal to A C होना चाहिए। A B vector plus B C vector must be equal to A C vector होना चाहिए। ये ऐसे लिया, ये ऐसे लिया, तो फिर ये नीचे से ऊपर लेना पड़ेगा, ट्रायंगल लॉ ये हमें कहता है, ठीक। अब ए बी मैंने क्या माना हुआ है, ए बी इज बी, अच्छा बी सी क्या हुआ है, क्या है सी, तो B plus C must be equal to A C, done. तो ये ए सी क्या है, vector B plus vector C है। अब इस हिस्से को छोड़ दीजिए, ठीक है, ये वाला। अब ट्रायंगल देखते हैं ओ ए सी, ठीक है ना, ओ ए सी। इस ट्रायंगल में देखिए O A plus A C must be equal to O C by triangle law, है ना। या यहाँ पे भी देख सकते हैं ए और ए कॉमन है तो ओ सी मुझे रिजल्ट मिलना चाहिए, वही मिल रहा है। अच्छा ओ ए कितना है मेरे पास, ए है, तो मैं ए लिख लेता हूँ, प्लस ए सी कितना है मेरे पास, मैंने अभी निकाला बी प्लस सी, तो उसको ब्रैकेट में डाल देते हैं। This must be equal to क्या होना चाहिए, ओ सी। इसको हम इक्वेशन नंबर टू डालेंगे। अब देखिए इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू दोनों के दोनों किसके इक्वल है, ओ सी के इक्वल है। इसका मतलब vector A plus B plus C must be equal to vector A plus B plus C, है ना, जो कि कम्यूटेटिव सॉरी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी कहलाता है। तो ये हमने एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को प्रूव किया। अब देखिए ये प्रूफ्स मैं क्यों बता रहा हूं, अब प्रूफ तो आपको ऐसे हो सकता है ये प्रूफ करने के लिए एग्जाम में ना मिले, बट, अ, ये प्रूफ बता रहा हूँ ताकि आपको ये वेक्टर, क्योंकि आपको प्रूफ करने के दूसरे क्वेश्चंस मिल सकते हैं, तो आपका जो लॉजिक है वो डेवलप हो, कैसे हम किसी क्वेश्चन को प्रूफ करेंगे, ठीक है। अब प्रॉपर्टीज और आगे बताने से पहले मैं आपको एक लॉ बता दूं, पॉलीगन लॉ, ठीक है। पॉलीगन लॉ कहता है कि सपोज, ठीक है, ये एक पॉलीगन है and let's say this is O A B C D and E. अब सपोज ये एक वेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा है ए, ये वेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा है बी, सी, डी, ई और ओ ई को हम अभी खाली छोड़ते हैं। तो आपको बोला है कि let's say n number of vectors हैं जो किसी एक पॉलीगन के, अ, डिफरेंट साइड से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो पॉलीगन का जो लास्ट साइड है, तो मैंने इसको एक ऑर्डर में, एक ही ऑर्डर में मैंने इसके बाकी जितने भी साइड्स हैं वो लिए, ठीक है। ये जहाँ ख़त्म हो रहा है ये वहाँ शुरू हो रहा है, ये जहाँ ख़त्म हो रहा है ये वहाँ शुरू हो रहा है, ऐसे। तो जो लास्ट साइड जो बच गया उसको मैंने रिवर्स ऑर्डर में ले लिया। तो ये जो वेक्टर एफ है, है ना, इसको हम एफ मान लेते हैं। This vector F must be equal to A plus B plus C plus D plus E, ठीक है ना। तो ये पॉलीगन लॉ ऑफ एडिशन कहता है, ठीक है। अ, ये वैसे तो कोर्स में, अ, मैंने देखा नहीं, बट जस्ट आपकी नॉलेज के लिए बता दिया, क्योंकि अभी हमने जो प्रूव किया उसमें मैंने क्वाड्रिलेटरल बनाया था, ठीक है। इस पॉलीगन को भी वैसे ही आप इसमें ना n number of triangle split कर करके कर करके हम इसको प्रूव कर सकते हैं, ये जो पॉलीगन, अ, लॉ का जो मैंने रिजल्ट बताया, ठीक है। अच्छा, जस्ट फॉर योर नॉलेज। अच्छा, इसके बाद हम फर्दर प्रॉपर्टीज देखेंगे। अ, एडिशन में फर्दर प्रॉपर्टीज हैं existence of identity, additive identity, ठीक है, and additive inverse. Existence of additive identity and additive inverse. अब देखिए एडिटिव आइडेंटिटी क्या होता है, पहले मैं आपको बता दूं। तो देखिए सिंपल अरिथमेटिक में, हाँ, जीरो जो है इसको एडिटिव आइडेंटिटी बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, जीरो को एडिटिव आइडेंटिटी क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम जीरो में कोई भी चीज अगर ऐड करते हैं तो जिसको मैं ऐड कर रहा हूं वो अपनी आइडेंटिटी कभी भी लूज नहीं करता है, ठीक है। इसलिए हम जीरो को क्या बोलते हैं? Additive identity. For example 5 मैं जीरो अगर इसमें ऐड करता हूं तो फाइव अपनी आइडेंटिटी लूज नहीं कर रहा, पांच की पहचान पांच ही है, वो चेंज नहीं हुआ। जीरो के अलावा कोई और नंबर ऐड कर दो, वो अपनी पहचान लूज करेगा, है ना, पांच जो है छः बन जाएगा, लेकिन जीरो ऐड करने से उसकी पहचान खत्म नहीं हुई है, है ना, वो बदला नहीं है, वो जैसा है वैसा ही है। इस वजह से जीरो को कहा जाता है आइडेंटिटी, ठीक है, ओके। अब वेक्टर्स में भी एक एडिटिव आइडेंटिटी होता है जिसको हम जीरो वेक्टर बोलते हैं, है ना, क्योंकि वेक्टर ए में अगर मैं जीरो वेक्टर ऐड करता हूं तो वेक्टर ए वेक्टर ए ही रहने वाला है, ये कभी भी चेंज नहीं होने वाला है। तो जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था जीरो वेक्टर, है ना, जीरो वेक्टर बेसिकली जिसका मैग्नीट्यूड जीरो हो, बट रैंडमली कोई भी हम डायरेक्शन दे सकते हैं एज पर वेक्टर गिवन। तो that is about additive identity. And then we have additive inverse. Now what is additive inverse? तो मैं पहले आपको अरिथमेटिक में बताता हूँ एडिटिव इनवर्स किसको बोलते हैं। एडिटिव इनवर्स किसी भी नंबर का एग्जिस्ट करता है, ठीक है, और एडिटिव इनवर्स उसका नेगेटिव होता है। कोई भी नंबर अगर ए है तो उसका एडिटिव इनवर्स माइनस ए होगा। बेसिकली ऐसा नंबर जिसमें मैं एडिटिव इनवर्स हम ऐसे नंबर को बोलते हैं जिसको आपने ओरिजिनल नंबर से अगर ऐड कर दिया तो आपको जीरो मिलना चाहिए, यानी एडिटिव आइडेंटिटी मिलना चाहिए, ठीक है ना। अब जैसे फाइव है, इसका इनवर्स माइनस फाइव हो जाएगा, क्योंकि हमें मालूम है फाइव में अगर मैं माइनस फाइव ऐड करता हूं तो मुझे ज़ीरो मिलने वाला है। मैं टू पॉइंट सेवन वन में अगर minus two point seven one add करता हूं तो मुझे ज़ीरो मिलने वाला है। तो जितने भी नंबर हैं, है ना, मैं पाई में अगर नेगेटिव पाई ऐड करता हूं तो मुझे ज़ीरो ही मिलने वाला है। मैं अंडर रूट फाइव में क्या ऐड करूंगा, माइनस रूट फाइव, तो मुझे ज़ीरो ही मिलने वाला है। तो एडिटिव इनवर्स हम किसको बोलते हैं, कोई भी नंबर है उसके नेगेटिव को एडिटिव इनवर्स बोलते हैं, ठीक है ना। उसके आगे सिर्फ हमने माइनस साइन लगा दिया, तो that is what additive inverse. तो वेक्टर्स में भी एडिटिव इनवर्स एग्जिस्ट करता है, तो किसी भी वेक्टर का जो एडिटिव इनवर्स है क्या होगा, हाँ, उसी का अनलाइक, है ना, हमने लाइक एंड अनलाइक पढ़ा था, उसी का अगर हम डायरेक्शन चेंज कर देते हैं ना, एंटी पैरेलल कर देते हैं, तो वो उसका एडिटिव इनवर्स हो जाएगा। मतलब कोई एक वेक्टर ए है, इसमें अगर मैं माइनस वेक्टर ए ऐड करता हूं तो मुझे जीरो वेक्टर मिल जाएगा। तो बेसिकली अगर ये वेक्टर ए है इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, तो इसका इनवर्स क्या होगा, इसी लेंथ का एक वेक्टर जो ऑपोजिट डायरेक्शन में हो, इसके पैरेलल हो एंड ऑपोजिट डायरेक्शन में, जिसको हम अनलाइक या एंटी पैरेलल बोलते हैं, ठीक है। So this is existence of additive identity and additive inverse. तो वेक्टर्स में आइडेंटिटी और इनवर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद मैं सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर्स बताता हूं आपको। हमने अभी तक एडिशन समझा है, वेक्टर को हम सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते क्या, तो सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो देखिए, subtraction is nothing but adding a negative vector. कैसे? अब देखिए, suppose this is vector A, and let's say this is vector B, तो ऑब्वियसली ये O है, let's say this is A, let's say this is B, तो ये जो थर्ड साइड है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, vector A plus vector B। ऐसा तो हमने पढ़ा है, ठीक है ना, यही हमने पढ़ा और इसको हमने ऐड किया बाय ट्रायंगल लॉ। अच्छा, हमने ये भी कॉन्सेप्ट समझा कि किसी भी <clears throat> सॉरी, वेक्टर, जैसे ये वेक्टर है, ठीक है ना, suppose this is any vector, मैं इतने ही लेंथ का अगर लाइन ऑपोजिट डायरेक्शन में खींचता हूं, ठीक है, तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, सपोज ये लाइन जो है ये वेक्टर ए रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ऑपोजिट डायरेक्शन में उसी लेंथ का line minus vector A represent करता है, है ना। डायरेक्शन चेंज कर दी ना तो वो नेगेटिव हो गया, वो वेक्टर का नेगेटिव हो गया। तो हमने यहाँ पे क्या किया कि जो ये वेक्टर बी है इसको मैंने रिवर्स डायरेक्शन में, है ना, ये जितना लेंथ ये है उतने ही लेंथ का एक लाइन खींचा इन ऑपोजिट डायरेक्शन, तो ये क्या बन जाएगा, माइनस बी। अब ऊपर वाले को छोड़ो, अब देखिए इस ट्रायंगल में ये एक वेक्टर है, vector A in this direction, और इसी ऑर्डर में हमने एक ये वेक्टर ले लिया माइनस बी, तो suppose this is B dash, ठीक है, या फिर इसको डी ले लीजिए, ठीक है। मैं इस O और D को अगर ज्वाइन करता हूं तो देखिए वेक्टर रूल क्या कहता है, इसको मैंने इस ऑर्डर में लिया, इसको मैंने इस ऑर्डर में लिया, तो इन दोनों का सम क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए, मतलब O A plus A D must be equal to O D होना चाहिए। अब ओ ए कितना है, ए है, ए डी कितना है, माइनस बी है, should be equal to what, O D, है ना। अब प्लस माइनस माइनस होता है तो basically A minus B is O D, तो subtraction of vector is nothing but adding a negative vector, ठीक है, ये उसकी बेसिक डेफिनेशन है, है ना, कि सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर होता क्या है।